Introduction Of Computer. नमस्कार दोस्तों, मैं आकांक्षा वैश्य और आप सभी का स्वागत है आपके और हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, अभी तक के जिन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि हमारा कोई भी वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको पहले से पहले मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। आज हम आपका परिचय कराने वाले हैं computer की दुनिया से। What is computer? Computer है क्या दोस्तों? Computer एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो हमारे डेटा को इन्फॉर्मेशन में कन्वर्ट करती है। अब क्वेश्चन ये भी उठ सकता है कि डेटा क्या है। डेटा होता क्या है दोस्तों? रो, फैक्ट एंड फिगर को डेटा कहते हैं, यानी संख्या, तथ्य और आंकड़ों को। डेटा फॉर एग्जांपल कि अगर आपको एक 50 नंबर दिया जाए तो 50 क्या है? अब आप कहोगे नंबर है। अगर मैं इसमें रुपीज़ ऐड कर लूँ तब वो क्या बन जाएगा? एक इन्फॉर्मेशन में कन्वर्ट हो जाएगा। तो इससे आपको पता चल रहा है कि क्या है, 50 क्या है, एक रुपीज़ है, 50 रुपीज़ है ना। तो यही काम हमारा computer करता है कि हमारे डेटा को इन्फॉर्मेशन में कन्वर्ट करता है। और दोस्तों, computer का भी अपना एक मीनिंग होता है, उसकी अपनी एक फुल फॉर्म होती है। C for commonly, O for operating, M for machine, P for particularly, T for training, E for education and R for research. यानी एक ऐसी मशीन जो विशेष रूप से व्यापार, शिक्षा और अनुसंधान में यूज़ की जाती है। अब बात करते हैं दोस्तों जनरेशन ऑफ computer की। फर्स्ट जनरेशन में जो computer यूज़ होते थे उसका नाम है वैक्यूम ट्यूब। सेकेंड जनरेशन में आपके ट्रांजिस्टर्स यूज़ होते थे। थर्ड जनरेशन में आईसीएस यानी इंटीग्रेटेड सर्किट्स। फोर्थ जनरेशन में micro computer and fifth generation में एडवांस माइक्रो प्रोसेसर यूज़ होते थे दोस्तों। Computer में दोस्तों डिवाइसेस का यूज़ होता है, जैसे इनपुट डिवाइस, आउटपुट डिवाइस और मल्टीफंक्शनल डिवाइस। अब इनपुट डिवाइस की बात करें दोस्तों तो इनपुट डिवाइस में कौन-कौन सी डिवाइसेस आती हैं? आपका कीबोर्ड हो गया, माउस हो गया, स्कैनर हो गया दोस्तों, जॉयस्टिक हो गया, M I C R, O C R, O M R, इन सब की डिटेल्स मैं आगे आपको बताऊंगी। और अगर आउटपुट डिवाइस की बात करें दोस्तों तो मॉनिटर, प्रिंटर, हेडफोन्स, स्पीकर, ये सारे आपके आउटपुट डिवाइस हो गई है दोस्तों। फिर बात करते हैं सीपीयू, जो हमारे computer का ब्रेन होता है दोस्तों। सीपीयू जो आप देखते हो एक बड़ा सा बॉक्स होता है, बट वो सीपीयू एक्चुअल में होता नहीं है, उसे कहते हैं कैबिनेट या सिस्टम यूनिट। जो सीपीयू होता है वो बहुत छोटा सा एक पार्ट होता है जो उस बॉक्स के अंदर फिट होता है दोस्तों। और ये होता है मदरबोर्ड पे, और मदरबोर्ड के ऊपर एक सेल होता है जिसे कहते हैं CMOS battery. Complementary metal oxide semiconductor वो करती क्या है, उसका यूज़ होता है कि वो हमारे सिस्टम के डेट एंड टाइम को कंट्रोल करती है दोस्तों।
और सीपीयू में जो है पोर्ट्स होते हैं USB port, USB stand for universal serial bus, PS2 stand for personal system two. और डाटा केबल्स उसमें कनेक्ट किए जाते हैं, उसमें एक स्विच मोड पावर सप्लाई यानी एसएमपीएस एक स्विच होता है जिससे हमारा computer जो है ऑन ऑफ होता है दोस्तों। तो सीपीयू में सीपीयू को देखा जाए तो उसे दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, एक आपका एएलयू और एक आपका CU। ALU stand for arithmetic and logic unit and CU stand for control unit. ALU में होता क्या है बेसिकली कि आपका जितना भी कैलकुलेशन होता है, एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, ये सारी चीज़ें जो है कहाँ पे होता है, एएलयू में होता है। कंट्रोल यूनिट का क्या काम होता है दोस्तों कि जैसे आपका कीबोर्ड हो गया, माउस हो गया, ये सारी डिवाइसेस को वो कंट्रोल करने का काम करता है। फिर अब बात आती है मेमोरीज़ की कि मेमोरी कितनी टाइप की होती है। मेमोरी दोस्तों दो टाइप की होती है, एक आपकी प्राइमरी मेमोरी और एक होती है सेकेंडरी मेमोरी। प्राइमरी मेमोरी को भी देखा जाए तो उसको भी दो पार्ट में डिवाइड किया गया है, एक होता है रैम और एक होता है ROM. RAM stand for random access memory और ROM stand for read only memory. RAM में होता क्या है फ्रेंड्स कि जो भी आप डेटा स्टोर करते हो वो फिक्स नहीं होता है। अगर आपका पावर ऑफ हो जाए तो आपका डेटा हो जाता है इरेज, और उसे कहते हैं वर्सटाइल मेमोरी भी बोलते हैं, यानी चेंजेबल मेमोरी। उसका कंटेंट क्या होता है वो चेंज होता रहता है, ओके। और ये रीड और राइट दोनों ही करता है। बट रोम जो होता है वो नॉन वर्सटाइल मेमोरी है, जो भी आप डेटा स्टोर करोगे करोगे वो फिक्स हो जाएगा दोस्तों, ओके। और फिक्स जब हो जाएगा तो मतलब सिर्फ वो रीड ही करता है, do not right, ठीक है। ये आपकी हो गई रोम। अब रैम की बात करें तो रैम भी जो है दो तरह की होती है, एक आपकी होती है एस रैम और एक आपकी होती है D RAM. S RAM stand for static random access memory and D RAM dynamic random access memory. S RAM में क्या होता है दोस्तों, जो भी आप डेटा स्टोर करते हो वो कंटेंट जो है आपका रिफ्रेश नहीं होता है, ओके। और बट डी रैम में आपका कंटेंट जो है विद इन सेकेंड्स क्या होता है, रिफ्रेश होता रहता है। और डी रैम को भी जो है तीन पार्ट में डिवाइड किया गया है। कौन कौन से? पहला आपका हो गया ई डी यू यानी extended data output random access memory. Second आपका हो गया एस डी रैम यानी synchronous data random access memory. And third हो गया आपका डी डी आर यानी डबल डेटा रेट, जो अभी अभी मार्केट में बहुत ज़्यादा चल रहा है। अब बात करते हैं टाइप्स ऑफ रोम की।
रोम भी आपकी तीन तरह की होती है। एक आपकी होती है पी रोम यानी programmable read only memory. Second होता है आपका ई पी रोम यानी erasable programmable read only memory. And third होता है आपकी फ्लैश मेमोरी। फ्लैश मेमोरी दोस्तों आपके digital web cameras, okay, and M P three player में इसका यूज़ होता है। ये हो गई आपकी सी पी यू की बात। अब बात आती है types of computer. Types of computer की बात करें तो उसमें क्या होता है, तीन तरह के कंप्यूटर्स होते हैं। एक आपका होता है एनालॉग computer, सेकंड आपका होता है डिजिटल computer एंड थर्ड होता है आपका हाइब्रिड computer. एनालॉग computer क्या वर्क करता है दोस्तों, वो आपके जो भी करंट या टेम्परेचर ये सारी चीज़ें का पता जो चलता है वो एनालॉग computer के थ्रू पता चलता है। डिजिटल computer होता है जो अभी हम और आप यूज़ कर रहे हैं दोस्तों। और आपका थर्ड जो होता है हाइब्रिड computer, वो एनालॉग और डिजिटल का दोनों का मिक्सचर होता है। अगर हम बात करें साइज़ कैपेसिटी के अकॉर्डिंग अगर computer की बात करें तो उसे जो है चार पार्ट में डिवाइड किया गया है। पहला आपका आता है सुपर computer. Super computer size में तो बहुत ही बड़ा होता है और उसको स्टोर करने की उसमें कैपेसिटी भी बहुत होती है दोस्तों। और इसका यूज़ वेदर की इंफॉर्मेशन, अर्थक्वेक, ये सारी चीज़ों की जो इन्फॉर्मेशन मिलती है वो हमें सुपर computer के थ्रू मिलती है। और ये इसका जो कॉस्ट जो रेंज होता है वो बहुत ही ज़्यादा जो है हाई होता है। फिर नेक्स्ट आता है हमारा मेन फ्रेम computer. तो मेन फ्रेम computer और सुपर computer दोनों ही बात की जाए तो दोनों की ही टक्कर होती है दोस्तों। दोनों ही मल्टी यूज़र computer है। और इसमें होता क्या है कि इसमें हज़ारों और सैकड़ों की संख्या में लोग काम करते हैं। और सुपर computer से थोड़ा सा उसका जो लो प्राइस होता है वो मेन फ्रेम computer का होता है। फिर थर्ड आपका आता है मिनी computer. मिनी computer में जो है कम से कम 200 से 400 लोग जो एक साथ काम कर सकते हैं दोस्तों। और इसका प्राइस जो है सुपर मेन फ्रेम से थोड़ा सा उससे भी कम होता है और इसका साइज़ भी जो है उन दोनों की अपेक्षा छोटा होता है। फिर बात आपकी आती है माइक्रो computer. अब माइक्रो computer में भी बहुत सारे computer आते हैं, जैसे आपका डेस्कटॉप हो गया है ना, फिर आपका हो गया laptop, netbook, tablet, smartphone, PDA यानी पर्सनल डिजिटल असिस्टेंट जो कि अभी नहीं यूज़ होते हैं दोस्तों। तो ये आपका हो गया कैपेसिटी और साइज़ के अकॉर्डिंग computer. तो बताइएगा दोस्तों हमारा ये ट्यूटोरियल आपको कैसा लगा। अगर आपको हमारा ये ट्यूटोरियल अच्छा लगा हो तो आप प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। मिलते हैं अगले ट्यूटोरियल में एक नए इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।